सर, National Herald Case के मामले में ED ने Sonia Gandhi के लिए समन भेजा है और 21 तारीख के लिए पेश होने के लिए कहा गया है Sonia Gandhi के लिए। किस तरीके से देख रहे हैं इस पूरी कार्यवाही को, अब Sonia Gandhi को समन जो भेजा गया है?
देखिए, ये बहुत बड़ा घोटाला है और पाँच हज़ार करोड़ का घोटाला है। AJL कंपनी, ये जो हमारे पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू, ये उन्होंने बना रखा था, अखबार चला रहे थे उसको, और वो AJL कंपनी जो उन्होंने बनाई और अखबार इन्होंने चलाना शुरू किया। वो अखबार चलाते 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 इन्होंने उसको दिखाया कि नब्बे हज़ार करोड़, नब्बे हज़ार करोड़ का घोट उसमें कर्जा हो गया है। अब जब ये घोटाला नब्बे करोड़ का करते करते इन्होंने Sonia Gandhi और Rahul Gandhi ने यंग इंडिया एक कंपनी बनाई और यंग इंडिया कंपनी बना करके AJL कंपनी के सारे शेयर्स उस कंपनी पर ले लिए और उसके बाद इन्होंने चाल चली और उस यंग इंडिया कंपनी के सारे शेयर्स अड़तीस परसेंट Rahul Gandhi, अड़तीस परसेंट Sonia Gandhi और जो थोड़े बचे शेयर्स वो भी Congress के लोग थे। और ये AJL कंपनी भी Congress सरकार की, जवाहरलाल नेहरू जी की। और उस पर इन्होंने क्या काम किया, यंग इंडिया कंपनी बना करके पाँच हज़ार करोड़ की सारी संपत्ति इन्होंने हड़प ली और Congress सरकार ने क्या किया, उस लोन को कर दिया माफ़। अब इन्होंने जो उसकी सारी बिल्डिंगें बनी हुई, सारा कंस्ट्रक्शन हुआ हुआ, वहाँ पर जो किराया आ रहा था वो किराया भी खा रही है, सारा किराया खा गए और पाँच हज़ार करोड़ का इन्होंने घोटाला किया। तो क्या ED जांच नहीं करेगी? ED अपना काम नहीं करेगी? ये मनी लॉन्ड्रिंग का केस बन गया है, ये इनको, इनसे बातचीत करी जाएगी। ये घबराए हुए हैं कि हमारे घोटाले किस तरह खुल रहे हैं, किस तरह सामने आ रहे हैं। अरे क्यों, जब आपको डर नहीं है, ED अपना काम कर रही है, आप बातचीत करें, आप उनको सारी बात बताइए। लेकिन इन्होंने जब से देश आज़ाद हुआ, देश की आज़ादी से आज तक सत्तर साल इन्होंने जो राज किया, इन्होंने हज़ारों घोटाले यहाँ किए और हज़ारों इन्होंने दंगे कराए। सिर्फ इनका यही काम था। मैं तो कहना चाहता हूँ भारत सरकार से भी और सुप्रीम कोर्ट से भी कि इनके ऊपर जांच एजेंसियां लगे और जो इन्होंने घोटाले किए हैं उन घोटालों का सारा पैसा लेकर के और जनता के ऊपर खर्च करा जाए कि इनकी उन्होंने सारा पैसा वो जनता का इन्होंने हड़प लिया है और इन्होंने वो घोटाले कर करके, और घोटाले कैसे छुपाते थे, इनके तरीके थे घोटाले छुपाने के। आज हापुड़ का दंगा, कल मुरादाबाद का दंगा, दिल्ली में दंगा, मेरठ का दंगा, हर वक्त दंगे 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 और घोटाले करते चले गए। ये भ्रष्ट सरकार, मैं तो कहता हूं इनसे, अगर आप सच्चे हैं तो कैसे आप घबरा रहे हैं?
हेराल्ड अखबार जो जवाहरलाल नेहरू जी ने, जो पूर्व प्रधानमंत्री, पूरी Congress सरकार लेके चल रही है, आज गांधी परिवार चल रहा है और आज गांधी परिवार यंग इंडिया कंपनी बना के सारे घोटाले करके कई हजार करोड़ के, पांच हजार करोड़ के और हड़प के वो बैठ गए। अरे तो ED तो अपना काम करेगी। और आप देखिएगा अभी तो सिर्फ पांच हजार करोड़ निकल के आ रहे हैं, जब जांच निकलेगी तो और ज्यादा इनके घोटाले निकल के आएंगे।
आज Sonia Gandhi के लिए अगर समन भेजा गया है 21 तारीख को पेश होने के लिए, तो क्या फिर से Congress के जो तमाम कार्यकर्ता हैं और तमाम जो मुख्यमंत्री हैं अलग अलग राज्यों में, क्या वो फिर से आकर दिल्ली में सत्याग्रह के नाम पर आंदोलन करेंगे? जिस तरीके से हमने देखा था जब Rahul Gandhi को भी बुलाया गया था जांच के लिए, तब भी Congress के जो कार्यकर्ता हैं, लोग हैं, उन्होंने ED के दफ्तर के सामने जिस तरीके से प्रदर्शन किया था।
अरे कार्यकर्ता तो कार्यकर्ता, इनके जो मुख्यमंत्री स्टेटों से आ गए, जहां जहां सरकारें, और आकर के प्रदर्शन कर रहे हैं, उनके खिलाफ बात कर रहे हैं। अरे ED काम करेगी, जिसका घोटाला है वो सामने आया है तो ED अपना काम कर रही है। ये प्रदर्शन करके उसको ढकना चाहते हैं, ये देश के अंदर माहौल खराब करना चाहते हैं, ये देश के अंदर सारे मुख्यमंत्री इनके जितने भी स्टेट में बैठे हुए हैं सारे आप देखिएगा किस तरह वो यहीं आपको नजर आएंगे। सारे इनके लोग, इनके वो कार्यकर्ता, अभी उनको भी पता नहीं है उन्होंने क्या घोटाला किया है। मैं आप देख लीजिएगा, जैसे जैसे इन Congress पार्टी के लोग जो कार्यकर्ता बचे हुए हैं, ये हेराल्ड जो अखबार कंपनी है इसका घोटाला जब वो सुन लेंगे तो आप देखिएगा वो नहीं आने वाले। मुझे लगता है कि सारे मुख्यमंत्री ही इनके प्रदर्शन करते रह जाएंगे।
जनता का कहना है कि इससे पहले दो बार जब Sonia Gandhi के लिए समन भेजा गया था तो ये कहा गया था कि उनकी तबीयत खराब है, उन्हें कोविड हो चुका है। क्या फिर से इस बार क्या क्या इस बार पेश होंगी Sonia Gandhi ED के सामने, या फिर से एक बार कह दिया जाएगा कि तबीयत खराब है, या फिर कुछ और चीज़ें सामने आ सकती हैं?
ये बहानेबाज लोग हैं और इनको बस यही अपना हम बीमार हो गए, हमें कोविड हो गया, जब कोविड हो रहा था जब तो कोविड नहीं हुआ, और अब इन्हें कोविड हो रहा है, जब कोविड चला गया तो इनको कोविड हो रहा है। तो सारे जनता इनका ड्रामा देख रही है कि किस तरह से बहाना लगा रहे हैं। अरे कोविड कोविड तो भाग गया, अब आप आपके घोटाले वो सामने आ रहे हैं, जो आपने जनता का पैसा हड़प लिया, जो जनता को आपने परेशान किया। और अब आप देखिएगा किस तरह से दंगे कराएंगे, किस तरह से प्रदर्शन करेंगे, इनके सारे कार्यकर्ता उतरेंगे और तरह तरह के अपमानित बातें करेंगे। तो ये अपशब्द लोग बोल करेंगे, ये bhartiya janta party को बुरा कहेंगे, ये आरोप लगाएंगे क्यों कि इनकी कमियां छुप जाएं, इनके घोटाले छुप जाएं। अरे ये केस आज का थोड़ा ही है, ये तो 1943 में जब ये बना अखबार का AJL कंपनी बनाई जवाहरलाल नेहरू जी ने। और अब 2012 में 2012 में यंग इंडिया कंपनी क्यों बनाई? और यंग इंडिया कंपनी बना के दोनों माँ बेटे, दोनों माँ बेटों ने शेयर्स पूरी कंपनी के खरीद लिए, मालिक बन गए। अरे क्यों ऐसा घोटाला किया आपने? और जो बचा कुचा वो Congress पार्टी के इन्हीं के अपने लोग, उन्होंने शेयर्स ले लिए, तो सारे इन्होंने सारे राइट इनके पास पहुंच गए और ये बन गए मालिक। इनको ये नहीं पता कि एक ईमानदार सरकार भी बैठने वाली है जिसकी जांच एजेंसियां होंगी। और ये भी ये भूल रहे हैं कि जनता का पैसा है और जनता पे ही लगेगा। इन्होंने देश को बहुत पीछे कर दिया। आज प्रधानमंत्री narendra modi जी और bhartiya janta party विकास के लिए लगी हुई है कि जो गलतियां Congress सरकार ने की, जो देश को डुबोने की बात Congress सरकार ने की, जो नफरत फैलाने की काम Congress सरकार ने किए, वो आज सारे देश के सामने है और उसको हटाने का काम bhartiya janta party कर रही है और प्रधानमंत्री narendra modi जी कर रहे हैं।
जैसा कि जिक्र अभी आपने किया कि ये मामला काफ़ी ज़्यादा पुराना है, पर Congress के कार्यकर्ता और उनके तमाम राज्यों के मुख्यमंत्रियों का तो ये आरोप है कि bhartiya janta party बदले की राजनीति ये कर रही है और इसीलिए ये एक मामला खोला गया है, ये केस खोला गया है और इसीलिए Sonia Gandhi और Rahul Gandhi के लिए समन भेज भेज के बुलाया जा रहा है।
ये तो सुब्रमण्यम स्वामी जी ने 2008 में उन्होंने अब अपील दायर की थी कि इसकी जांच की जाए और इस जांच के अंदर जब देखा गया बराबर ये हाई कोर्ट भी गए, हाई कोर्ट ने इनका कहा नहीं जांच होगी, सुप्रीम कोर्ट भी गए और निचली अदालत में भी गए, उन्होंने भी सबने यही कहा कि हाँ इस पे कुछ लगता है, ये जा, जांच अपना काम करेगी। लेकिन इनके पास कोई संविधान नहीं, इनके पास कोई कानून नहीं, इनके पास कोई ईमानदारी नहीं। ये तो सिर्फ बेईमानी के काम करते हैं, ये तो सिर्फ घोटाले का काम करते हैं। अब जब इनके ऊपर जांच एजेंसियां बैठी तो अब ये पार्टी के ऊपर तोहमत लगा रहे हैं। अरे कोई आज का केस थोड़ा ही है, ये तो बहुत पहले की एफआईआर रजिस्टर्ड हुई हुई है। तो ये उसको छुपाने के लिए और जनता को अपना गुमराह करने के लिए तरह तरह से पेश करने के लिए, अरे ये तो एफआईआर 2008 में और आज 2022, 2014 में, 2018 में हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट आप गए और वहां पर भी आपको रिलीफ नहीं मिला। और आज पूरी जांच जब इन पर बैठी और घोटाला निकल कर आया 5000 करोड़ का, तो क्यों गमन किया आपने और बेमानी की? Congress Congress सरकार अखबार चला रही है, Congress सरकार के पूर्व प्रधानमंत्री अखबार चला रहे हैं, उसके कंपनी के मालिक बन रहे हैं, फिर उनकी जो नस्ल चल रही है, परिवार चल रहा है। Sonia Gandhi, उन्होंने एक यंग इंडिया कंपनी बना ली, Rahul Gandhi को भी ले लिया और अपने नाम में शेयर्स कर लिए, Congress पार्टी के लोगों के नाम शेयर्स कर लिए और खूब बड़ा पाँच हज़ार करोड़ का घोटाला इन्होंने किया। मैं तो कहता हूँ शर्म आनी चाहिए कि इस तरह के जनता के पैसों का आप घोटाला कर रहे हैं। और प्रधानमंत्री narendra modi जी से सबक लेना चाहिए कि जैसे सबको लेके और वो सबका विकास कर रहे हैं। आज ये घबराए हुए हैं। 2024 का जो अब इलेक्शन होने वाला है, इनको मुद्दे चाह रहे हैं कि किसी तरह हम प्रधानमंत्री narendra modi जी को प्रधानमंत्री पद से हटाएं और हम बैठें। मैं इन सब विपक्षी पार्टियों से कहना चाहता हूं, अरे प्रधानमंत्री जी के सीट पे आप बैठ ही नहीं सकते। 2024 में फिर प्रधानमंत्री जी फुल बहुमत से और बढ़िया और ज्यादा सीटों से जीत करके आएंगे और देश के प्रधानमंत्री वही बनेंगे, कोई उनको नहीं हटा सकता। और इनके सारे घोटाले और इनकी बेईमानियां सब इस तरह से खुलती रहेंगी। मैं तो कहना चाहता हूं इनसे, Sonia Gandhi जी से भी, Rahul Gandhi जी से भी, प्रियंका गांधी जी से भी, विपक्षी पार्टियों से भी, कि जिस दिन आप ईमानदार हो जाएंगे, जिस दिन आप देश का विकास करेंगे, जिस दिन आप जनता का विकास करेंगे, जिस दिन जनता को रोजगार देंगे, जिस दिन जनता को नौकरियां देंगे और सब धर्मों का मान सम्मान करेंगे, सभी हिंदू मुस्लिम भाइयों का, सभी जाति धर्म का, तो जनता तभी एक्सेप्ट करेगी, इन्हें करने वाली नहीं है और ये ऐसा कर नहीं सकते।
जनता का बार बार पे ये सवाल उठ रहा है कि एक तरफ Sonia Gandhi की, Sonia Gandhi को जो अभी समन भेजा गया है उसको लेकर Congress की जो तमाम बौखलाहट सामने आ रही है, क्योंकि 50 घंटों से ज़्यादा Rahul Gandhi से भी पूछताछ हो चुकी है। जब इन्होंने कुछ किया ही नहीं है तो इतनी ज़्यादा बौखलाहट क्यों है? क्यों सामना नहीं कर रहे हैं ED का? क्यों जवाब नहीं दे रहे हैं ED के सवालों को? एक बार जवाब दें और सारा फैसला फिर कोर्ट करेगी।
गुजरात कांड में प्रधानमंत्री narendra modi जी पर जो आरोप लगाए और उस एनजीओ ने लगाए, एक लेडीज ने, तो वो प्रधानमंत्री जी को इतना परेशान किया जाता था, जो जांच एजेंसी अपना काम कर रही थी और 12-12 घंटे 10-10 घंटे आपसे पूछते थे। उन्होंने तो bhartiya janta party के किसी कार्यकर्ता को नहीं बुलाया, उन्होंने तो किसी मुख्यमंत्री को नहीं बुलाया, उन्होंने तो किसी से नहीं कहा कि इस तरह मेरे साथ हो रहा है। वो ईमानदार, वो ईमानदार bhartiya janta party के कार्यकर्ता जो उन्होंने कहा नहीं, अगर आरोप लगा है तो जांच एजेंसी अपना काम करेगी और हम अपनी बात रखेंगे ईमानदारी से। और ये लोग, ये सारे बेईमान और ये सारे गद्दार लोग ये इसी तरह से ये बेवकूफ़ बनाते रहेंगे। क्यों? 2024 का मुद्दा है, अब इलेक्शन आने वाला है, इन्हें नज़र आ रहा है, जनता समझ गई है ये घोटालों की सरकार है। ये National Herald कंपनी अखबार का भी घोटाला कर लिया और भी बहुत सारे इन्होंने घोटाले किए हैं, सारे घोटाले इनके निकल के आ रहे हैं, सारे दंगे इनके निकल के आ रहे हैं, जो इन्होंने मार धाड़ कराई, जो हिंदू मुस्लिम में नफरत फैलाई, सारी चीज़ें निकल के आ गई, सारा काम नुकसान इन्होंने कर डाला। और सिर्फ ये प्रधानमंत्री जी और bhartiya janta party की सारे अच्छे कामों में से बुराइयां ढूंढ कर लाते हैं और उन बुराइयों को निकाल करके ये पेश करते हैं। किस लिए? कि 2024 का इलेक्शन, अरे मैं आपको बताना चाहता हूं, Congress पार्टी को भी और अपोजिट पार्टियों को भी, अरे प्रधानमंत्री narendra modi जी से आप सबक लें और ED अपना काम कर रही है और जांच आराम से करें। और इस तरह से जिस तरह आप अपने मुख्यमंत्रियों को बुला रहे हैं, जिस तरह अपने कार्यकर्ताओं को बुला रहे हैं, तो ये काम देश का माहौल ख़राब करने की कोशिश ना करें। और आप देख लीजिएगा जिस तरह इन्होंने बजट बनाया, स्कीम बनाई कि प्रधानमंत्री जी को हम प्रधानमंत्री जी के ओहदे से हटा दें, ऐसा हो ही नहीं सकता। सारी जनता bhartiya janta party प्रधानमंत्री narendra modi जी के साथ और उनके कामों के साथ है। और जिस तरह इन्होंने घोटाले किए, जिस तरह इन्होंने ये गलत काम किए, इनको जनता सब बुरी तरह इनको नकारेगी और आप देखिएगा बिल्कुल सुपड़ा साफ हो जाएगा इनका।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।